दिल्ली दे वेट करोना महा मारी काफी पेर पसार चुकी एते दिल्ली दे हलाद काफी खराव हो चुके ने पिश्रे दो हफ्तेया तो ज्यादा समय तो दिली देवेट लॉक्डाउन चार रहा है जिस दुरान लोकान देले अपने करता गुचारा करना भी काफी मुश्किल हो रहा है इसे दुरान दिली सरकार ने एक बदिया पहल कदमी करते हुए एक बड़ा फैसला ले आए जिस तहत 72 लाख राशन कारतार कानू दो महीने फ्री राशन दिता जावेगा इस दो लावा टेक्सी ते रिक्षा चाल कानू भी 55 जार रपै हर महीने मदद दिती जावेगी अर्विंद केजरीबाल ने प्रेस कान्फरेंस बेट एलान कीता कि ओ लोग जो हर रोज एक मा के खांदेने उना देली लॉकडाउन देवेट करता गुजारा चलाना काफी मुश्किल हो रहा है पर ऐहो जैस समय देवेट साधी सरकार उना दी मदद करेगी मजदूर के एकाउंट में 55,000 रुपे हम लोगों ने डालने का ऐलान किया था उनके अकाउंट में 55,000 रुपे जावी चुके हैं जो लोग बिमार होते हैं जिनके आरटी पीसेर की रिपोर्ट पॉजिटिव आ रही है उनको भी अलग से मदद करने की हम लोगों ने ऐलान क किया था उन मजदूरों के लिए आज हम दो निर्ने हम लोगों ने लिये हैं एक तो ये कि जितने दिल्ली में राशन काड़ धारक हैं लगबग 72,000,000 राशन काड़ धारक हैं इन 72,000,000 लोगों को अगले दो महीने के लिए मुफ्त में राशन दिया जाएगा इसका मतलब आप यह मत निकालिएगा कि लोगडाउन दो महीने चलेगा भगवान ना करे जादा दिन चलाना पड़े भगवान करे कि जल्दी केसिस कम होना चालू हो और जल्दी लोगडाउन खतम हो लेकिन जो आर्थिक तंगी से गरीब आदमी जूज राया उसको मदद क के लिए सरकार ने निरने लिया कि अगले दो महीने के लिए सब को राशन मुफ्त दिया जाएगा दिली सरकार की तरफ से और दूसरा निरने ये है कि जितने दिली में आटो चालक हैं टैक्सी चालक हैं ये बिचारे रोज आटो चलाते थे टैक्सी चलाया करते थे शाम को थोड़े पैसे घर ले जाते थे और उसे से इनका घर चला करता था इन लोगों के घर में कोई बहुत ज़्यादा सेविंग्स भी नहीं होती गरीब लोग होते हैं पिछले कुछ हफ्तों से दिल्ली के अंदर लॉकडाउन है जिसके वज़े से इन लोगों की रोजी रोटी ब दे के मदद की थी आज भी हम ये निरने लिया है कि हम दिल्ली सरकार सभी आटो चालकों और टैक्सी चालकों को पांच-पाच हजार उपे दे कर मदद करेगी ताकि उन लोगों को आर्थिक तंगी के दौर में थोड़ी सी मदद मिल सके मैं ये तो नहीं कहूंगा कि उनके स इसनों लावान दिली वासियान वी अपील किती की करोना दी लडाई देवेट एक दुझेदा साथ देन क्योंकि इस लडाई नूँ एक दुझेदे साथ देनार ही जुते आ जा सकता है ये बहुत ही कठिन दोर है जिससे हम सब लोग गुजर रहे हैं और खासतोर से ये जो सेकंड वेव आई है ये सेकंड वेव तो बहुत बहुत जादा खतरनाक है हम सब लोग देख रहे हैं कि चारो तरफ कितना दुख है चारो तरफ लोग कितने परेशान हैं चारो तरफ लोग कितने बिमार हैं, मेरी सब लोगों से हाथ जोड़ के विंती है, कि ये समय हमें एक दूसरे की मदद करने का है, ये समय एक अच्छा इंसान बनने का है, सब लोग, चाहे वो किसी भी पार्टी के हों, चाहे इस पार्टी के हों, चाहे बीजेपी के हों, चाह चाहे किसी भी जात के हूँ, ये बिमारी तो किसी को नहीं देखती, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, सब एक दूसरे की मदद करें, अगर कोई बिमार है, उसको अस्पिताल में एडमिट कराने की मदद कर सकते हैं, अगर कोई किसी को बेड नहीं मिल रहा है, उसको बेड दिल आने में मदद कर सकते हैं, उनके घर पे खाना पहुंचाने में मदद कर सकते हैं, इस वक्त ऐसे बहुत लोगों के जिनकी रोजी रोटी नहीं चल रही होगे, गरीब लोग हैं, उनको आर्थिक मदद कर सकते हैं ताकि उनका घर चल सके, तरह तरह से आप लोगों की मदद कर स जल्द हम करोना से जीत पालेंगे नमस्कार